हलो फ्रेंड्स मैं आपकी ब्यूटी होस्त रुकसार आज मैं आपको बताने वाली हूँ फेस पे विटामिन E कैपसुल कैसे लगाते हैं और उसके कुछ बेनिफिट्स तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं आएए सेखे हैं हिटामिन E कैपसुल हमारे पेस पे कैसे लगाते हैं और उसके क्याक्या बेनिफिट्स है विटामिन E कैपसुल ऐसी होती हैborgरें और यह pleased किनिफिट से विशिश किन लाइटनिंग करता है इसे हम लाइटनीं करता है इसे ये यह रिमूब करता है अब मैं आपको बताती हूं इसे कैसे यूज़ करना है यह मैंनेना कैप्सॐल ली है अब मैं ऐसे फोड़ हूंगी एक vedoke लिया है अब मेलूंगी एलोवीरा जिल अब कोई भी एलोवीरा जल ले सकते हूं मैं नेचल का ले रही हूं थोड़ासा एलोवीरा जल ले रही हूं ऐसे और इसमें इसे मिक्स करने वाली हूं ऐसे हमें मिक्स करना है आप चाहे तो इसे खा भी सकते हो या तो फिर आप इसे देख सकते हो आप अलोवेरा जेल का कलर पूरा चेंज हो गया है और ये क्रीम बन गया है या आप इसे नाइट क्रीम की तरह भी यूज कर सकते हो आपको क्या करना है का पेस क्लीनेप करना है सोने से पहले और इसे आपको मिक्स करना है और आपको ऐसे इसे अपलाई करना है इसे अच्छे से में मसाज करना है इसे हमारी स्कीन में अच्छे से अब्सॉब हो जाएंगी जो हमारी डेट स्कीन से उससे बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी होता है इससे हमारा फेस अब देख सकते हूं मैं मेरे आई एरिया का नहीं लगा रही हूं क्योंकि इस पर हम डारेक्ट उसे पोड कर दूसरी कैप्सुल लगाएंगे क्योंकि आपको अलोवी रजल नहीं लगाना है अब देख सकते हूं मेरे फेस किपना ड्राय था सारा उसने अब्सॉब कर लिया है हमारे फेस को हल्दी रखता है हमारे स्पॉर्ट्स कम होते हैं जैसे मुझे यहाप काफी स्पॉर्ट्स हैं अब मैं आपको बताऊंगी काफी लोग पूछते हैं कि विटामिन ए अगर हम हैर के लिए यूज करते हैं तो अगर हम फेस पे भी यूज करेंगे तो हमारे फेस पे भी बाल आएंगे क्या बट ऐसा कुछ नहीं है विटामिन ए कैप्सुल आप खा भी सकते हो अगर आपको मेडिसिन्स ज्यादा खाना पसंद नहीं है मेरी तरह जैसे मैं मेडिसिन्स बिल्कुल एवॉइड करती हूँ तो इससे आप डायरेक्ट आपके पेस पे भी लगा सकते हो मेरा फेस एकदम अच्छे से मॉइस्ट हुआ है अब मैं एक और कैप्सुल लूँगी और पिन की हेल्प से उसे फोर दूँगी अब हमें क्या करना है इसे ऐसे ड्रॉप्स लेना है हमारे फिंगर पे ऐसे और इसे हमारे आई एरिया पर ऐसे अपलाए करना है एकदम जेंटली हमें स्प्रेट करना है उसे मसाज नहीं देनी हमें आप इसे चाहे तो आपके मौश्यराइजर में भी यूज कर सकते हो अगर आपको healthy skin चाहिए तो आप दिन में भी से लगा सकते हो मौश्यराइजर लेना है आपको थोड़ा सा और उसमें mix करना है और इसे लगाना है यह मेरी दूसरी आप पर भी मैंने लगा लिया है इसते जो मेरे dark circles होंगे यह lighten up हो जाएगे और इसी तरह आपको आपका lip balm लेना है यह बैजलीन होती है वो लेना है उसमें इसे mix करना है और आपके lips को भी से moist करना है यह lip mask भी बन सकता है और अगर आपको face pack लगा रहे हो आप मुलतानी मिट्टी के काफी सारे brands available है market में तो आप कोई भी face pack ले लीजिए उसमें एक capsule उसमें add कर लिए rose water दालिए अगर आपकी skin dry है तो milk लीजिए और उसे mix करके आपके face pack भी आप बना के इसे use कर सकते हो उमीद करती हूँ के आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजिए share कीजिए और subscribe करना मत भूलिए बाई